इस वीडियो में अपन बात करेंगे कर्णगत रोग के बारे में। ओके, तो देखो मॉडर्न की बात करें तो मॉडर्न में देखो ईयर को अपन तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक्सटर्नल ईयर, मिडल ईयर और इंटरनल ईयर। एक्सटर्नल ईयर में क्या आ जाएगा? पिन्ना और external acoustic meatus. Middle ear में क्या आ जाएगा? टिम्पेनिक कैविटी आ जाएगी, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन आ जाएगी और एयर सेल आ जाएगी। और इंटरनल ईयर में क्या आ जाएगा? वेस्टिब्यूल, कोक्लिया और थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल, है ना। इसकी अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में अपन बात करेंगे कर्णगत रोग के aayuveda, aayuveda पोर्शन के बारे में, है ना। तो देखो कर्णगत रोग की संख्या सुश्रुत के अनुसार होती है 28, जबकि चरक ने दोष के अकॉर्डिंग कर्णगत रोग बताए हैं 4, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। वाग्भट के अनुसार 25 और सारंगधर ने बताए हैं 18। यह इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछते हैं कि चरक के अनुसार कर्णगत रोग कितने होते हैं, तो चरक ने दोष के अकॉर्डिंग 4 कर्णगत रोग बताए हैं, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। अब सुश्रुत ने कितने बताए हैं? 28। तो देखना कर्णशूल हो गया, कर्णनाद बाधिर्य, कर्णस्वेड, कर्णस्राव, कर्णकंडु, कर्णवर्च और कृमिकर्ण, है ना। और भी कर्ण प्रतिना है, द्विविध कर्ण विदर्दी, दोषज और सयज, कर्णपाक हो गया, पुत्तीकर्ण हो गया, चतुर्विध कर्णर्स हो गया, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। फिर क्या हो गया? सप्तविध कर्ण अर्बुद हो गया, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और रक्तज, मासज और मेदोज। और चतुर्विध कर्ण सोप हो गया, वात, पित्त, कफ और सन्निपातज। तो यह सुश्रुत के अनुसार 28 कर्णगत रोग। ओके, अब बात करते हैं इनके संप्राप्ति और निदान की। तो देखो इसका एक यह कॉमन कोटेशन है, ये याद हो तो तुम कर सकते हो या फिर हिंदी में भी तुम याद कर सकते हो। अवश्याई जल क्रीड़ा कर्ण कंडुनेर मारुत मिथ्या योगेन शस्त्रस्य कुपितो अन्यश्च कोपने प्राप्य स्रोतशिरा कुर्यात शूलम स्रोतसी वेगवान ते वे कर्णगता रोगा। सुश्रुत उत्तर तंत्र 20। ओके, तो देखो सबसे पहले इसके निदान, निदान क्या दे रखे हैं कि ओस में रहने से, पानी में तैरना और कर्ण खुजलाना, शस्त्र के मिथ्या योग प्रयोग से और कर्ण शलाका का ठीक मतलब सही प्रयोग नहीं करने से, है ना। यह हो गए इसके कर्ण रोग के निदान, है ना। फिर बात करते हैं इसकी संप्राप्ति। तो देखो इन निदानों का सेवन करेंगे ना तो वात प्रकुपित हो जाएगी, वात प्रकुपित होगी वो कर्ण शिराओं में जाकर कर्ण में वेगवत शूल उत्पन्न करता है, इसको बोलते हैं कर्ण रोग, है ना। तो देखो उपरोक्त निदानों का सेवन करेंगे ना इनका, तो वायु प्रकुपित हो जाएगी और कर्ण शिराओं में जाकर, कर्ण शिराओं में जाकर कर्ण में वेगवत शूल उत्पन्न करती है, इसको बोलते हैं कर्णगत रोग। ओके, तो अब देखो ये हो गए इसके निदान और संप्राप्ति। अब सबसे पहले बात करते हैं अपन कर्णशूल की, है ना। तो देखो ये इसमें कौन सा दोष होता है, इंपॉर्टेंट है, है ना। कर्णशूल का मॉडर्न पूछते हैं, कर्णशूल का मॉडर्न इंपॉर्टेंट है ये। इसमें कौन सा दोष होता है, वातज, और ये दुष्चिकित्सीय होती है। ओके, कर्ण में तीव्र, तीव्र वेदना होना। और वाग्भट ने कर्णशूल के पांच भेद माने हैं, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और रक्तज। अब बात करते हैं कर्णनाद की, तो इसमें भी वात दोष होता है, है ना। तो देखो कर्ण रोग में है ना ज्यादातर तुमको वात दोष देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि अपन ने देखो अभी संप्राप्ति में पढ़ा कि वायु प्रकुपित हो जाएगी और कर्ण शिरों में जाकर कर्ण में वेगवत शूल उत्पन्न करती है। और शूल कौन, शूल है ना, यह वात का गुण होता है। ओके, शूल उत्पन्न होना यह वात के कारण होता है, इसीलिए कर्णगत रोग ज्यादातर कौन से वात दोष देखने को मिलेगा। तो कर्णनाद में वातज होता है यह, और दोष शब्दवाही शिरों में आश्रित होता है, है ना। और शृणोति शब्दान विविधान, रोगी अनेक प्रकार के शब्द सुनता है, ये इसका कार्डिनल फीचर है, ये याद करना है। शृणोति शब्दान विविधान, है ना, अनेक प्रकार के शब्द सुनता है पेशेंट। फिर कर्ण बाधिर्य, तो इसमें देखो क्या हो जाएगा, कर्ण बाधिर्य में वात और कफज होता है, जबकि माधव निदान ने वातज या वात और कफज माना है। कप युक्त वायु शब्दवायु शिराओं में स्थित होकर बाधिर्य रोग को उत्पन्न करती है। ओके, यह होगा कर्ण बाधिर्य। फिर कर्ण स्वेड, तो देखो यह कर्ण स्वेड और कर्णनाद, इन दोनों में अंतर पूछते हैं, है ना, कि कर्णनाद और कर्ण स्वेड में क्या अंतर होता है, तो इन दोनों में देख लेना तू एक बार। यह भी वातज होता है और अन्यतर यह त्रिदोषज भी देखने को मिलती है। वायु प्रकुपित होकर अव्यक्त शब्द की उत्पत्ति करता है, यह इंपॉर्टेंट है, अव्यक्त अव्यक्त शब्द की उत्पत्ति करता है वायु प्रकुपित होकर। ओके, अब इसके निदान देखना, कर्ण, कर्ण स्वेड के निदान देखना कि शर्मात सह्य रुक्ष कसाय भोजनात्, श्रम से, धातु से से रुक्ष एवं कसाय भोजन करने से, विरिक्त शीर्षस्य च शीत सेविन, शिरो विरेचन के बाद शीत पदार्थ सेवन करने से भी कर्ण स्वेड रोग हो जाता है। स्वेडन वेणुघोषवत, ये इंपॉर्टेंट है, ये इसका कार्डिनल फीचर है, वंशी के शब्द के समान, है ना, ये याद करना है, इसका कार्डिनल फीचर है स्वेडन वेणुघोषवत। किसका मतलब लक्षण है ये, कर्ण स्वेड का। ओके, नेक्स्ट बात करती है कर्ण स्राव की, तो ये भी वातज होता है, विद्रधि के पाक से उत्पन्न होता है, ये स्त्रवेद पूयम, पूय स्रावित होता है, है ना, ये इसका कार्डिनल फीचर है, ये याद करना है। फिर है कर्ण कंडू, तो यह कपज होता है और कप का कर्ण में मल रूप में संचय होना। ओके, कप का कर्ण, कर्ण में मल रूप में संचय होना कर्ण कंडू कहलाता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं अपन नेक्स्ट बात है कर्णवर्च या कर्ण गुथ की, तो यह भी पित्त और कफज होता है और कर्णमल पित्त से सूख कर कर्णगुत रोग को उत्पन्न करता है। कर्णमल होता है वो पित्त से सूख जाएगा और फिर कर्णगुत, कर्णगुत रोग हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कृमिकर्ण की, तो यह जंतु एवं माक्षिक जन्य होता है। वाग्भट ने इसको त्रिदोषज बोला है, निम्मी ने सन्निपातज प्रकोपजम बोला है इसको। ओके, कान के भीतर या बाहर मेल के होने से या आघात लगकर वर्ण बनने से वहां की त्वचा, मांस और रक्त आदि सड़ने लगते हैं और वहां कृमियों की उत्पत्ति हो जाता है। ओके, कृमियों की उत्पत्ति हो जाती है। तो देखो इसमें ये इंपॉर्टेंट है, त्वचा, मांस और रक्त। ठीक है, नेक्स्ट बात करती है कर्ण प्रतिना है। तो देखो इसमें क्या होता है कि कर्णमल दोषों से पिघल कर नासिका तथा मुख से बाहर आने लगता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये इसका कार्डिनल फीचर है, याद करना है। ग्रहण मुखम परपदते, ग्रहण मुखम परपदते, ये इसका कार्डिनल फीचर है, इंपॉर्टेंट है, है ना। नेक्स्ट बात करते हैं शिरो अभितापन, सिर में पीड़ा होती है। ओके, अब वाग्भट ने इसके लिए क्या बोला है, वायु से सुखाया कप स्रोतस में लिप्त हो जाता है तब वेदना और भारीपन होता है। ओके, वातेन शोषित श्लेष्मा, है ना, यह भी वाग्भट के अनुसार इसका कार्डिनल फीचर है, यह भी तुम्हें याद करना है। फिर विदेह ने इसको क्या बोला है, वातजन्य, कफजन्य और सन्निपातजन्य बोला है इसको। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपन कर्ण विद्रधि की। तो देखो कर्ण विद्रधि में देखना कर्ण विद्रधि में क्या है कि सत्य अभिघातज। देखो कर्ण विद्रधि दो टाइप की होती है, आगंतुज विद्रधि चोट लगने के कारण और दोषज विद्रधि दोष के प्रकोप होने के कारण। ओके, अब इसके लक्षण देखना, रक्त पित्त अरुण वर्ण रक्तस्राव और परतोद धुमायन दाह चोस्वान, तोद धुआं निकलने की तरह प्रतीति, दाह आचूषण सदस्य पीड़ा, ये इंपॉर्टेंट है, ये इसका कार्डिनल फीचर है, ये तुम्हें याद करना है। नेक्स्ट बात करती है अपन फिर कर्ण पाक की। तो इसमें क्या होता है, पाक किसके कारण होता है, पित्त के कारण। ओके, इसीलिए इसमें पित्त दोष है। फिर विकोत विक्लेद उत्पत्ति, ये इसका कार्डिनल फीचर है, ये याद करना है। कर्ण में कोत और क्लेद उत्पन्न हो जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। फिर बात करती है पुत्तीकरण की, तो यह कप और पित्तज होता है। ठीक है, अवेदनो वाप्यत्वा सवेदनो घनम स्त्रवेद पुत्ती चय, पित्त के तेज से कर्ण स्रोत में स्थित कप के संतप्त एवं विलीन होने से वेदना रहित या वेदना सहित गाढ़ा तथा दुर्गंधित स्राव स्रावित होना पुत्तीकरण कहलाता है। यह इंपॉर्टेंट है, यह इसका कार्डिनल फीचर है, यह पूछते हैं एग्जाम में। अवेदनो वाप्य अथवा सवेदनो घनम स्त्रवेत पूति च, तो इसमें वेदना हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। किसका लक्षण है ये? पूतिकर्ण का लक्षण है। फिर बात करते हैं कर्ण अर्श की, तो देखो ये चार टाइप का होता है, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। तो देखना वातादि दोष से शरीर के ऊर्ध्व भाग में आकर कर्ण, नेत्र, नासा और मुख में अर्श उत्पन्न करते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं कर्ण अर्बुद की, कर्ण अर्बुद की, तो देखो ये सात टाइप के होते हैं, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, रक्तज, मांसज और मेदोज। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है कि सुश्रुत नहीं है ना, सन्निपातज नहीं माना है, ओके, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखो सबसे पहले दोष प्रकुपित होंगे, मांस को दूषित करके गोल, स्थिर, अल्प पीड़ायुक्त, बड़ी गंभीर, धीरे धीरे बढ़ने वाला सोप पैदा होता है और इसको ही बोलते हैं अर्बुद। तो देखो ये इसके क्या क्या लक्षण है, ये इंपॉर्टेंट है। गोल होगा, स्थिर होगा, अल्प पीड़ा युक्त होगा, धीरे धीरे बढ़ने वाला होगा, ओके, ये इनके कार्डिनल फीचर है, ये याद करना है, इंपॉर्टेंट है। फिर बात करती है कर्ण सोप की, ओके, तो ये चार टाइप का होता है, वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। सोप के समान लक्षण इसमें देखने को मिलते हैं, गांठदार, सम या विषम, फैला हुआ, शरीर के एक देश में उत्पन्न। अब देखो वातज सोप में वात के लक्षण, पित्तज सोप में पित्त के लक्षण और कफज सोप में कफ के लक्षण देखने को मिलेंगे, है ना। लाल, काला, खुरदरा, अस्थिर तोद युक्त। पित्तज सोप में पीला, रक्त युक्त, शीघ्र बढ़ने वाला, ओस युक्त और कफज सोप में पांडु, कठोर, शीत और धीरे धीरे बढ़ने वाला कंडू युक्त सोत देखने को मिलेगा, सोप, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं, अब तो ये देखो ये हो गए अपने कर्णगत रोग सुश्रुत के अनुसार 28। अब बात करते हैं इनकी चिकित्सा की, है ना। तो चिकित्सा में देखना क्या है कि कर्ण रोग का सामान्य चिकित्सा सूत्र, ये इंपॉर्टेंट है। सामान्यम कर्ण रोगेशु घृतपानम रसायनम अव्यायामो अशीर्षस्नानम ब्रह्मचर्य अकथनम, सुश्रुत उत्तर तंत्र 20 में बताया गया है। यह इंपॉर्टेंट है कर्ण रोग का सामान्य चिकित्सा सूत्र। कोई भी कर्ण रोग आए चाहिए तुम सबसे पहले यह श्लोक लिख सकते हो चिकित्सा में, ओके। घृतपान, रसायन प्रयोग, व्यायाम का परित्याग, शिर रहित स्नान, ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का पालन और अकथन मतलब ज्यादा नहीं बोलना, कम बोलना। यह हो गया कर्ण रोग का सामान्य चिकित्सा सूत्र। अब बात करती है कर्ण शूल हर तेल, तो अश्वत्थ पत्र खललम, पीपल पत्तों का प्रयोग करते हैं इसमें, ठीक है। सद्दोग्राहति वेदनाम, तत्काल वेदना शांति, है ना, तत्काल वेदना शांति, ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये इसका कार्डिनल फीचर है कर्ण शूल हर तेल, सद्दोग्राहति वेदनाम, ओके, ये इंपॉर्टेंट है, तत्काल वेदना शांति होती है इसे। फिर कर्ण शूलनाशक देखना क्या क्या है, समुद्र फेन चूर्ण प्रयोग करना चाहिए और अर्क, अर्कांकुर स्वरस कर्ण शूलनाशक होता है, ये इंपॉर्टेंट है, अर्कांकुर स्वरस। फिर कुक्कुट वसापूर्ण और सतपाक बला तेल भोजन के लिए, भोजनार्थ, ओके। रात्रि के समय अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए, घृत, घृत पान करके ऊपर से मंदोष्ण दुग्ध पी लेना चाहिए।
ठीक है, शिरोबस्ती, सिर का परिषेक और नशे करवाना चाहिए। अष्टमूत्र, इसमें से कोई एक को लेकर कोषण कर कर्ण पूर्ण करना चाहिए। फिर अलसी, गुगुलु, अगरू घृत से कर्ण धूपन करना चाहिए। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं दीपिका तेल, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना, दीपिका तेल इंपॉर्टेंट है। तो देखो कर्ण रोग या कर्ण शूलनाशक होता है, सद वेदना नाशक। ओके, और अभी अभी अपने ऊपर पढ़ा तत्काल वेदना शांति, सदोग्राति वेदनाम, कर्ण शूलहर तेल, यहाँ दीपिका तेल सद सद्य वेदना नाशक। तो देखो इसमें क्या करेंगे, वृहत पंचमूल अठारह, वृहत पंचमूल का अठारह अंगुल कांड है ना, अलसी के पत्र से लपेटकर तिल तेल से भिगो दे, उसको फिर जला देंगे और जो तेल टपकता है ना उससे कर्ण पूर्ण करेंगे। तो इसमें वृहद पंचमूल का अठारह अंगुल कांड लेंगे, यह इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करती है अपने कर्ण कर्ण पाक की। तो देखो इसमें पित्तज विश्रफवत चिकित्सा करते हैं। फिर कर्ण बाधिर्य, तो इसमें प्रतिश्याय विधि का पालन करेंगे, वात व्याधि विधि का पालन करेंगे और बिलवादी तेल बाधिर्य में कर्ण पूर्ण करते हैं इसे। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, देखो योग रत्नाकर के अनुसार कर्णशूल, कर्णनाद, कर्ण बाधिर्य और कर्ण स्वेड, इसमें कट्टू यानी सहस्रब तेल का प्रयोग करते हैं, यह भी इंपॉर्टेंट है। शेवलादी तेल कर्ण स्राव में। अब देखो कर्ण स्राव एवं पुत्तीकरण की चिकित्सा है ना, दोनों की साथ में है। क्या है कि घृतम रसांजनम नारिया क्षीरेण मधु संयुताम, स्त्री दुग्ध रसोत और मधु, इससे क्या करेंगे अपन, कर्ण पूर्ण करेंगे, यह इंपॉर्टेंट है। ओके, इनसे कर्ण पूर्ण करेंगे स्त्री दुग्ध रसोंत और मधु से। फिर बात करते हैं कृमिकरण की चिकित्सा, तो कृमिनाशक चिकित्सा करेंगे, अपकर्षण, प्रकृति विघात और निदान परिवर्जन। फिर बात करते हैं पुत्तीकरण की, तो इसमें गुगुलु धूपन करवाएंगे, वमन का प्रयोग करेंगे, धूमपान करेंगे और कवल धारण करेंगे। ठीक है, फिर पुत्तीकरण, कर्ण स्राव, कृमिकरण की चिकित्सा समान होती है, है ना, ये याद करना है तुम्हें। कर्ण स्वेद की चिकित्सा क्या है, सहस्रब तेल से कर्ण पूर्ण करेंगे और कर्णनाद समान चिकित्सा करेंगे। ओके, इन दोनों में अंतर पूछते हैं, देखो है ना, याद कर लेना। कर्णवीड में क्या करती है, प्रक्लेदन करती है और फिर कर्ण कंडू में वमन चिकित्सा करते हैं। नेक्स्ट बात करती है अपन, अब देखो कर्ण रोग का रोग अधिकार है ना, क्या क्या है, सारीवादी वटी, सार तेल, यह बताया है चरक ने। ओके, इंदुवटी, यह इंपॉर्टेंट है, कर्ण रोग अधिकार, इंदुवटी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इसके घटक द्रव्य देखना, शिलाजत, शिला, शिलाजीत हो गया, अभ्रक भस्म हो गया, लोह भस्म एक एक तोला और स्वर्ण भस्म तीन मासा, भावना द्रव्य मकोई, शतावरी, आमलकी और कमल पत्र, स्वरस प्रत्येक की तीन तीन भावना और मात्रा होती है दो रति। ओके, तो ये अपने बात की कर्णगत रोग के बारे में। ओके।